हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित और आज की वीडियो redmi 12 यूजर्स के लिए होने वाली है। सो गाइस, redmi 12 डिवाइस के लिए hyperos का एक न्यू अपडेट रोल आउट हो चुका है जिसका वर्जन है 1.0.3.0। तो गाइस, इससे पहले भी एक न्यू अपडेट आया था hyperos का जिसका वर्जन था 1.0.1.0। तो गाइस, अब redmi 12 डिवाइस के लिए एक और न्यू अपडेट रोल आउट हो गया है hyperos का जिसका वर्जन है 1.0.3.0 और गाइस ये अपडेट भी ग्लोबली रोल आउट हुआ है। तो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस अपडेट को डाउनलोड कर सकते हो मैनुअली अपने redmi 12 डिवाइस के लिए। तो वीडियो बने रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और गाइस, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, अपडेट डाउनलोड करने के लिए आपको करना क्या है, मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, आपको उस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ आपके सामने MIUI की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी और यहाँ आपका redmi 12 की रोम अपडेट आ जाएगी। तो आपको करना क्या है, यहाँ आपको स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करोगे तो आपको सबसे फर्स्ट नंबर पर ग्लोबल का hyperos update देखने को मिल जाएगा जिसका वर्जन है 1.0.3.0 और यहाँ आपको रिकवरी रोम देखने को मिलेगी और नीचे की साइड यहाँ आपको ओटा अपडेट देखने को मिलेगा। तो गाइस, वर्जन चेक कर सकते हो, अपडेट का जो साइज है वो है पाँच सौ पिचासी एम बी और गाइस ये जो अपडेट अप्लाई होगा वो 1.0.1.0 वर्जन पे होगा जो कि अभी आपके टाइम पे रन कर रहा है आपके फ़ोन में। तो गाइस, आपको करना क्या है, यहाँ आपको ब्लू कलर की डाउनलोड लिंक पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ ब्लू कलर की डाउनलोड लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आपको करना क्या है, यहाँ आपको स्क्रॉल करना है। जैसे आप यहाँ स्क्रॉल करोगे यहाँ आपके सामने चार मिरर लिंक आ जाएंगी। तो आप कोई सी मिरर लिंक से अपडेट डाउनलोड कर सकते हैं अपने redmi 12 डिवाइस के लिए। तो गाइस, यहाँ आपको कोई सी मिरर लिंक सेलेक्ट कर लेनी है। यहाँ आप देख सकते हो यहाँ अपडेट डाउनलोड होने लगा है redmi 12 डिवाइस के लिए। तो गाइस, इस तरीके से आप अपने redmi 12 डिवाइस के लिए इस hyperos के न्यू अपडेट को डाउनलोड कर सकते हो जिसका वर्जन है 1.0.3.0। तो मैं ऐसा अपडेट को कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ कि कैसे आप अपने redmi 12 डिवाइस के लिए इस hyperos के न्यू अपडेट को डाउनलोड कर पाओगे। तो गाइस, जैसे आपका अपडेट सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाए तो आपको करना क्या है, यहाँ आपको अपनी होम स्क्रीन पर आ जाना है। होम स्क्रीन पर आने के बाद अब आप इस अपडेट को इंस्टॉल कैसे करोगे उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो गाइस, आपको करना क्या है, आपको अपने फाइल मैनेजर पे जाना है। फाइल मैनेजर पे जाने के बाद आपको इस अपडेट को मूव करना है अपने इंटरनल या एसडी कार्ड में। अगर आपके फ़ोन में एसडी कार्ड नहीं है तो आप इंटरनल भी मूव कर सकते हो, बट आपको इस अपडेट को मूव करना है और आपको ध्यान रखना है, आपको किसी फोल्डर में मूव नहीं करना है, आपको इस अपडेट को ओपनली मूव करना है, अदरवाइज़ इस अपडेट को आप जल्दी फाइंड नहीं कर पाओगे। तो गाइस, जैसे आप ये वर्क कर लो तो आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद आपको अपने अबाउट फ़ोन पर जाना है। अबाउट फ़ोन पर जाने के बाद आपको अपने hyperos के 1.0.1.0 वर्जन पे क्लिक करना है। आपके सामने hyperos का लोगो खुलकर आ जाएगा।
तो आपको उस लोगो पे कंटिन्यूसली क्लिक करते जाना है। जैसे आप ये क्लिक करोगे तो यहाँ आपके सामने एक एडिशनल फीचर ऑन हो जाएगा। तो यहाँ आप ऊपर की साइड देख सकते हैं थ्री डॉट दे रखे हैं, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करूँगा आपके सामने चूज अपडेट पैकेज का ऑप्शन आ जाएगा। तो गाइस जैसे आप चूज अपडेट पैकेज पे आ जाओ तो यहाँ आपको अपना डिवाइस सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ आपके सामने आपके डिवाइस के सारे फोल्डर खुलकर आ जाएंगे। एंड then जैसा मैंने आपको बताया था आपको अपडेट बाहर रिमूव करना है। तो आप जैसे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ आपका नीचे की साइड 1.0.3.0 वाला अपडेट आ जाएगा। तो आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आपका अपडेट इंस्टॉल होने लगेगा आपके redmi 12 device के लिए। तो गाइस जब आपका फ़ोन शट डाउन हो जाए, जब आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाए सक्सेसफुली, तब आपके डिवाइस में hyperos का ये 1.0.3.0 वाला अपडेट इंस्टॉल हो गया होगा। तो गाइस इस तरीके से आप अपने redmi 12 device के लिए इस hyperos के न्यू अपडेट को डाउनलोड कर सकते हो, जिसका वर्जन है 1.0.3.0 और मैंने आपको इंस्टॉल करने का तरीका भी बता दिया। तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.